बवेरू के उपचुनाओं में आज हम निर्दिली प्रत्यासी रामफलत्यागी जी के पास आए हैं और उनसे जानते हैं कि वो किनकिन मुद्दों पर इस चुनाओं को लड़ रहे हैं तो रामफल जी आप किनकिन मुद्दों पर चुनाओं अपना जनता के बीच में लड़ और उस पे जनता किस प्रकार का आप पर भरोशा कर रही है। और यह सब मिला करके जो नगर पंचायत की जो आम जनता है। नगर पंचायत का चेर्मन बनाना चाहती है। यह जनता की हर वाडों की आवाज है। मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप किन-किन मुद्दों पर चुनाओ लड़ रहे हैं। आप बबेरू की जनता को क्या-क्या आप देना चाहते हैं। किस प्रकार की आप जनता के लिए कार करना चाहते हैं। हमारा मुद्दा जो है जनता के खितों का ख्यार रखते हुए। हमारे यहां जैसे जलनी कासी। जलनी कासी एक है मुद्दा है। हमें बड़े-बड़े नाले, नालिया, सी-सी-रोड और बिजली, पानी, गरीबों के लिए तमाम तरह की योजनाई, जो सरकारी योजनाई आती हैं। लोगों की मदद करना मेरा पहले से धर्म था, आज भी धर्म हैं। ताकि उनकी जो भी मौलिक अधिकार हैं, जो उनको अधिकार पाना चाहिए। वह आज भी गरीब तब के लोग इस योजनाउं से तमाम लोग बंचित हैं। आज जो पीडित लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, निरासिद लोग हैं, जो जाती वर कर व्यक्ति हो, उनको ये योजनाई मिलना चाहिए। हमारे तमाम तरह के व्यापारी हैं, जिनको अफमानित किया जाता रहा है। उनके ठेली या ठेला पलटा दिये जाते रहें। उनके साथ बतमीजी होती रहिए। उनके साथ ये सावतेला बिखार कभी न हुवा हैं न होने दूँगा। और उनके साथ कंदे से कंद्ध मिलां कर चलूँगा। उनके हर तरह के दुख सुका में साथ ही रहूंगा जैसा कि देखने में आ रहा है कि आपके बवेरु नगर पंचायत में जाम की समस्या बहुत बड़ी है इस जाम की समस्या के लिए आपने क्या ऐसा मेनुफोस्टो तयार किया है क्या ऐसा आपने मॉडल तयार किया है जिससे आपकी जनता को जाम की समस्य से निजात मिलेगी ऐसा कुछ आपने प्लान तैयार किया है जैसे आद तो मैं भी नगर पंचात का ध्यच नहीं हूँ जैसे निर्वाचित होता हूँ जनता ने जनता की जन भावनाओं के अनुसार इसे जो ट्राफिक का मामला है वहीं पर टाइ आता है तो बादित होते जनता को निकलने में तमाम परिसानी होती इनके लिए हम याता है आज की विवस्था जो छोटे चोटे टैंपो इस्टाप इनको अलग रखने का काम करेंगे जिससे वहां जाकर के वहां लोग जाकर सवारियं बढ़े यह जो चौराहे में रोड में ब्यापारी हैं उनको किसी प्रकार की दिक्कत होती उनको ठीक वहला सही तरीके सम्मान किया जाएगा और ट्राफिक को सुधाने के लिए हम जब अपनी बोल्ड में बैठेंगे हम अपनी बोल्ड में जब बैठक सलाह लेंगे नगर पंचाथ की जब कभी बैठक होगी उच प्रकार के पुलिस के माध्यम से अधिकारियों के माध्यम से कि यहां की बैठक करने का हमारा वादर है बहुत सुंदर अभी हम लोगों के बीच में जो रूवरू हो रहे थे रामफेल त्यागी जी जिनका यहां से निर्दली प्रत्यासी है उन्होंने जनता के लिए जो कर करता कि अधिए जो रूवरू है रहे भूहां से अधिक है कि जो करता कि लोक में छhos करोकता है जो अनते हैं कि अधिक करने के अधि